Nayar साहब, आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है। और मैं ये जानना चाहता हूँ, चूँकि आपके कई रूप रहे हैं, संपादक, रिपोर्टर, उसके बाद लेखक, फिर राजनीति में आपकी, मैंने वैसे तो आप नॉमिनेट हुए, लेकिन फिर भी राजनीति में भी आपका एक सक्रिय रोल रहा और डिप्लोमेट रहे, जो बहुत रेयर ऐसा है जो इस तरह के कॉम्बिनेशन हो। सबसे ज़्यादा आपको कौन सा काम अच्छा लगा?
पत्रकार। जब मैं रिपोर्टर था वही सबसे अच्छा लगा, क्योंकि मैं देख सकता था कि एक रिपोर्ट लिखी, ये तब की बात कर रहा हूँ, और या कॉलम लिखा तो उसका असर देखा लोगों पे।
जी बिल्कुल,
<clears throat> अब ये लोगों का कहना है, बल्कि मिसेस Gandhi ने भी कहा, ये Indira Gandhi के ख़िलाफ़ मैंने काफ़ी लिखना शुरू किया क्योंकि एक डिक्टेटोरियल उनका एटीट्यूड हो रहा था।
जी
और हैं ये हाँ, फिर उसके बाद उन्होंने Emergency लगाई।
Statesman की बात है वो, Statesman जी।
तो बाद में मिसेस Gandhi ने कहा किसी से कि ये सब कसूर इस आदमी का है, ये जो कॉलम लिखा और ये मुझे बहुत तंग किया और मेरी जो शासन है या मेरा काम करने का वो सब इसका जो इसकी टीका टिप्पणी से मुझे बहुत तंग आया और लोगों पे बहुत असर पड़ा, तो ये एक मुझे करना पड़ा।
नहीं, ये तो खैर आप इंदिरा जी से पहले मैं वो जानना चाहता था कि आपने तो शुरुआत की कि पहले अखबार थोड़े दिन बेचा, फिर आप उर्दू अखबार के अंजाम के संवाददाता रिपोर्टर बने उस ज़माने में, मतलब 48 या 48 49 की बात होगी, 47 की बात होगी, तो उस समय में रिपोर्टिंग करना, मतलब जैसे कहते हैं, और ख़ास करके उर्दू पेपर में पार्टीशन के बाद जो कम्युनल चार्ज माहौल था, सांप्रदायिक तनाव, उस समय में कैसे आप उर्दू के अखबार को तो माना जाता था भाई बहुत प्रो मुस्लिम होगा, और आपको यहाँ रिपोर्टिंग करना थी।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ, नहीं फोर्टी सेवन की बात देखिए ना। हाँ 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 बहुत था, हाँ हाँ, नहीं नहीं, मैं आपको बताता हूँ कि ये मैं दरियागंज में रहता था, मौसी के पास। दरियागंज से अब जामा मस्जिद तो पास है, तो मुझे बहुत शौक़ है कि भाई ज़रा कबाब वबाब खाए जाएं, तो वो तो जामा मस्जिद के करीब मिलते थे। तो वहाँ पे एक आदमी मुझको हर दूसरे तीसरे दिन देखें कि भाई वो ये आदमी लड़का खा रहा है, तो उसने मुझसे पूछा कोई काम वाम नहीं करते? मैंने जी काम मिलता ही नहीं। कहते क्या हो? मैं कहा जी मैं B A honours L L B हूँ। कहते ये कैसे हो सकता है? मैं कहा जी काम मिलता है, वो क्लर्क का काम है, मैं क्लर्क नहीं बनना चाहता।
तो तुम्हें उर्दू आती है? मैंने कहा जी हाँ, उर्दू तो फारसी तो उधर से आए हैं, पाकिस्तान से, तो ये मैं तो ग्रेजुएट हूँ। तो कहने लगा यहाँ पे एक अखबार है अंजाम, अंजाम का मतलब होता है आखिरी।
जी हाँ।
वहाँ पे अब ये मुस्लिम अखबार है, अशात बहुत है, वो एक हिंदू की तलाश है उनको जो अंग्रेज़ी उर्दू दोनों जानता हो। तो मैं पहुँच गया, बल्ली मारा में ही था। तो वो कहने लगे, मैंने कहा जी कि मैं नौकरी की तलाश में हूँ। मुझे याद है वो, वो मालिक का नाम यासीन था। तो कहने लगे भाई देखो अकाउंट सेक्शन में तो हमारे लोग हैं, तुम्हें उर्दू आती है? मैंने कहा जी हाँ उर्दू तो। अच्छा बैठो। तो उन्होंने भी देखा कि भाई उर्दू लिख सकता है। तो कहने लगे अच्छा भाई ये तुम डेस्क पे बैठ जाओ। तो मुझे याद है उस वक्त कहते हैं भाई बहुत पैसे तो नहीं दे सकता, लेकिन खैर, लेकिन जो पैसे मुझे मिले वो एक सौ रुपया महीना था। अब फोर्टी सेवन की बात कर रहा हूँ, फोर्टी सेवन अक्टूबर नवंबर की।
अच्छा, उस ज़माने में बहुत बड़ी बात है,
तो आज सौ या कहूँगा पाँच हज़ार तो होगा।
ज़्यादा होगा।
हाँ, तो, तो इसलिए खैर, तो अब उर्दू अखबार में ये था कि मैं आया था इधर से, पाकिस्तान से। अब ये जो लोग सब थे मुसलमान थे, बहुत इज्जत से देखते थे।
जी
खैर को मैं वैसे भी पढ़ा लिखा बहुत था, एल एल बी था। लेकिन दूसरा वो ये कि भाई एक हिंदू है, वहाँ से सब उजड़ा उजड़ा और ये हमारे साथ काम कर रहा है, तो उनको इस बात का पास था, कंसिडरेशन थी। आ, तो जब आप बैठ के आप काम वाम शुरू किया तो बहुत दोस्त वोस्त हो गए। तो उन्होंने कहा भाई देखो कभी हम लोगों ने उर्दू अखबार ने ये कोई रिपोर्टिंग कभी नहीं की, हम वही ले लेते हैं पीटीआई से, तो वो तो हम अब रिपोर्टिंग शुरू करते हैं, तुम किया करो। तो जब Gandhi जी क्या देहांत हुआ, गोली लगी, तो मैं याद है कि मैं डेस्क पे बैठा हुआ था।
असैसिनेशन हुआ,
तो उस वक़्त ये जो बहुत बड़ा होता था तो उसका घंटी बजती थी, वो जो पीटीआई की, वो पीटीआई वाले थे, हाँ टेलीप्रिंटर।
वो टेलीप्रिंटर होता था,
तो वो बजी तो देखा Gandhi शॉट। तो मैंने कहा भाई मैं देखिए रिपोर्टिंग कराऊंगा तो मैं चलता हूँ। तो मैं तो वहाँ गया। अब मुझे याद है अभी तक कि भाई बिरला हाउस में कोई सिक्योरिटी तो नहीं, सीधा चला गया। वहाँ एक थोड़ा सा रेस प्लेटफॉर्म सा बना हुआ, उसमें Gandhi जी की की बॉडी पड़ी हुई थी। अब साथ मुझे याद है कि एक दायरा सा बना जिसमें पंडित पंत, जिनका बाद में मैं इंफॉर्मेशन ऑफिसर बना, वो पास ही थे और भी थे। और मेरे वक्त होते हुए लॉर्ड माउंटबेटन आए, उन्होंने सल्यूट किया बॉडी को। जवाहरलाल Nehru, सरदार पटेल सब बैठे हुए थे। और ये कि ये समझ नहीं आ रही थी कि ये बापू के मरने के बाद अब क्या होगा, क्योंकि हाँ ये तो किश्ती हमारी खींच के ले आया दरिया से अब, और ये कि भाई अब आज़ादी भी दिलवा दी, लेकिन आगे क्या होगा ये ये भी उस दिनों में जाहिर था कि भाई सरदार पटेल और जवाहरलाल Nehru की बहुत बनती नहीं आपस में दोस्त हैं। तो अब सरदार पटेल,
तो आपने उसकी उसकी रिपोर्टिंग की, जो सारा दृश्य देखा,
हाँ वो मैं बताता हूँ, सरदार पटेल जो थे वो ज़रा समझे जाते थे कि भाई ज़रा प्रो हिंदू हैं।
प्रो हिंदू।
तो सर मुझे याद है सरदार पटेल ने इस्तीफ़ा दे दिया कि जब पंडित जी वो Gandhi जी के कि भाई मेरा फेलियर है। तो पंडित जवाहरलाल Nehru ने कहा नहीं भाई, अब Gandhi जी ने हम दोनों को चुना था, हम तो दोनों इकट्ठा रहेंगे, जो भी हो, अब अच्छा बुरा, इसमें तुम्हारा क्या कसूर। लेकिन मैंने वो नज़ारा देखा, उस पर रिपोर्ट किया भाई Gandhi जी से ये वो मैंने वो जगह देखी जहाँ पे Gandhi जी चल के आए थे और वो घास कैसे दबी हुई थी, वहाँ खून के कोई धब्बे भी थे। तो आके रिपोर्ट तो किया, लेकिन उसी रात एक दंगे हुए फसाद पुणे में। तो अब मैं डेस्क पे बैठा हुआ था, ये तो कोई बहुत फ़र्क नहीं था रिपोर्टिंग की अब डेस्क पे।
जी हाँ।
तो मैंने वो ख़बर जो थी, मैंने कहा देखो ये अभी अभी Gandhi को मारा, अब आपस में फिर शुरू हो गए हैं। तो मैंने वो फाड़ी तोड़ दी। दूसरे दिन सुबह वो एडिटर जो थे यासीन साहब, तो उन्होंने कहा ये हमारी खबर नहीं आई।
रह गई। दंगे की खबर आपने नहीं दी।
मैंने कहा जी मैंने नहीं दी। क्यों? मैंने कहा देखिए दंगे फसादों से तो Gandhi जी का हुआ, फिर वही निकाल। कहता है देखो बरखुरदार, अब तुम शुरू हो रहे हो, हमारे जर्नलिस्टों का काम जो है एक अजीब सा है। हम एक आंख हैं जो कि रीडर्स की है। अब रीडर तो वहाँ मौजूद नहीं होता, लेकिन रीडर की हम आंख हैं। और अब अगर हम ही जो देखें और रीडर को ना बताएं तो फिर दयानतदारी नहीं है, ये तो ईमान, बेईमानी हो गई। इसलिए जो भी अच्छी बुरी खबर हो तो हमें, तो तब से मैंने ये सीख लिया कि भाई ये जो है अपना काम जो है वो रिपोर्ट करना है ऑब्जेक्टिवली, कोई इश्तिहाल से नहीं। तो वो, वो एक जो सबक है वो बहुत काम आया ज़िंदगी में।
ये जो आपने, चूँकि आप उर्दू कॉन्फ्रेंस, आपने एडिटर्स का भी एक एसोसिएशन वगैरह भी बनाया था, तो वो उस समय के जो लैंग्वेज प्रेस जिसको कहते हैं कि हिंदी उर्दू कम, मैंने हिंदी पेपर मतलब नरेंद्र जी और उन लोगों के वीर अर्जुन या इस तरह के जो प्रताप वगैरह होते थे, उनमें एक बड़ा हिंदुइज्म जैसा ज़्यादा था, मैंने जिसमें ज़्यादा उसके नाम पर। और ऐसे ही ये माना जाता था कि उर्दू पेपर जो है वो पूरा मुस्लिम समर्थक या भड़का। क्या ऐसे समय में भड़काऊ उस मैटर ज़्यादा छपता था या नहीं? मैंने फिफ्टी सिक्सटीज़ का।
नहीं नहीं, ये गलत बात है, मैं कहूँगा ये तकसीम के पहले छपता था।
जी जी
आ, मैं तो लाहौर से था, तो मैं समझता हूँ कि तकसीम में कराने में ज़िम्मेदार मुसलमानों का और प्रताप हिंदुओं का, इन लोगों का बहुत हाथ था।
जी
पर अब जब तकसीम के बाद तो बहुत एक रिपोर्टिंग सी शुरू हो गई।
नहीं हुआ।
लेकिन ये ज़रूर था कि भाई क्योंकि रीडरशिप उनकी मुसलमान ज़्यादा थी, तो वो ये भी कोई सऊदी अरेबिया की ख़बरें या दूसरी ख़बरें भी थी, लेकिन मुसलमानों का ज़्यादा था, ये इधर उनका ज़्यादा था। अब उसी हाते में, ये बल्ली मारा के हाथा में मैं कह रहा हूँ, तो वहाँ पे हसरत मोहानी रहते थे।
जी
हसरत मोहानी बहुत बड़े शायर।
जी हाँ
तो मैंने कहा भाई मैं एक दिन ज़ियारत के लिए जाऊंगा, तो मैं पहुंचा उनके, तो सलाम किया। तो मैंने उनको कहा, उनका एक बहुत मशहूर शेर है, नहीं आती तो याद उनकी महीनों तक नहीं आती, मगर जब याद आते हैं तो अक्सर याद आते हैं।
हम्म
तो मैंने वो सुनाया।
क्या बात है।
तो कहने लगे बेटा क्या करते हो? मैंने कहा जी मैं यहाँ पे अंजाम अखबार है उसमें काम करता हूँ, तो ये मैं लिखता भी हूँ वो तो अपनी, मैंने कहा जी ये मेरी प्याज भी देख लीजिए। देख के कहने लगे बेटा ये तो तुकबाजी है, ये कोई शायरी नहीं है। उसके बाद मैंने कभी शायरी लिखने की कोशिश ही नहीं की। लेकिन एक मैं नसीहत देता हूँ कि मुझे हिंदुस्तान में कोई उर्दू journalism का फ्यूचर नहीं लगता।
अच्छा।
मैं समझता हूँ ज़बान का ही नहीं, उनको ज़बान का ही था, लेकिन वो उस बात में गलत हुए साबित, लेकिन उर्दू का उन्होंने कहा कि कोई फ्यूचर नहीं है, तो तुम अंग्रेज़ी की तरफ चले जाओ।
जी। हाँ।
तो मैंने वो इस्तीफ़ा इस्तीफ़ा दिया जो भी था वहाँ से। उन दिनों में यहाँ अमेरिका आना बहुत आसान था।
जी हम्म।
वो एक वहाँ पे एडमिशन कहीं से ली मैंने, तो वो पहुँचा यूएसआईएस में, तो वो ट्रैवल ग्रांट दिया करते थे, तो मैंने उनको बताया मेरी एडमिशन है, उन्होंने ट्रैवल ग्रांट दिया, तो वहाँ चले गए।
journalism पढ़ने के लिए।
अब वहाँ पे लोग साहब बहुत मुश्किल ये हुआ कि घर से तो पैसा आ नहीं सकता था, कुछ है ही नहीं था, और मेरे पास कुछ है ही नहीं था।
जी हाँ।
तो अब अब स्कॉलरशिप उन्होंने एक टर्म का दिया और फिर भाई सारा बड़ा है तो क्या, तो अगर आप कह सकते हैं कि भाई गरीबी देखी या डिफ़िकल्ट, तो वो था पीरियड, क्योंकि दो दिन तो मुझे याद है कि मैंने डबल रोटी और पानी से गुजारा किया, कुछ और था ही नहीं।
स्कॉलरशिप में कुछ ज़्यादा पैसे थे नहीं। मेहनत की।
लेकिन एक जगह मुझे नौकरी मिल गई जो एक हॉस्टल था, वो वहाँ पे बर्तन वर्तन मांजना था, वो प्लेटें वलेटें साफ़ करनी थी, तो वो लंच फ्री मिल जाता था उसी काम से, रात को किया, रात का फ्री मिल गया। लेकिन अब ये जो फीस ये मुश्किल पड़ गई। तो जहाँ मैं यूनिवर्सिटी थी नॉर्थ वेस्टर्न, ये शिकागो के पास है, तो शिकागो के पास अब काम के लिए तो वहीं जाओ, तो जो सबसे बड़ा मतलब अच्छा पैसा मिलता था वो था कि शिकागो में मल्टी स्टोरी है, बहुत बहुत ऊंची बिल्डिंग है, तो भाई आठवीं दसवीं स्टोरी पे आप बाहर से साफ़ करो, क्योंकि वहाँ बहुत स्नो होती थी और उसका पैसा ज़्यादा, तो वह मैं क्या करता था।
जी। हम्म। जी। हाँ। हम्म।
और अब मुझे याद है कि मैं कभी नीचे देखता ही नहीं था कि कहीं वो वो बनाया तो पटा वटा पर खैर एनीवे।
बाँध के।
लेकिन तब मैं कह सकता हूँ कि ये मुश्किल पीरियड था।
मैंने journalism की पढ़ाई की आपने, journalism की पढ़ाई एक तरह से
फिर वहाँ से हाँ एम एस सी journalism में लिया, आया तो यहाँ एक यूपीएससी का टेस्ट था, उसमें हो गया तो फिर नई शुरू हो गई ज़िंदगी।
सर्विस में आ गए। लेकिन नायर साहब, ये जो आप चूँकि गोविंद वल्लभ पंत जी और शास्त्री जी के साथ रहे, और मैं लेकिन ये जानना चाहता था कि मैंने आपको जो पढ़ा कि शास्त्री जी को भी आपने कहा कि भाई लिख कर के कमा सकते हो पैसा, ये क्या था?
हाँ तो मैं हाँ मैं बता हाँ हाँ देखा वो ये है।
चूँकि क्योंकि आप तो मैंने वैसे तो इंफॉर्मेशन सर्विस में रहे, तब तक आप एडिटर भी नहीं बने थे शायद।
हाँ नहीं ठीक है ठीक है। ये बात हाँ नहीं नहीं। अब जब आया तो यूपीएससी में तो मुझे लगा दिया गया, पहले तो गोविंद बल्लभ पंत जी के साथ, अब वो जब वो उनका देहांत हो गया तो फिर शास्त्री जी के साथ।
डेथ हो गई
उस वक्त शास्त्री जी होम मिनिस्टर थे, बाद में प्राइम मिनिस्टर बनते हैं सब।
जी जी हाँ।
तो अब कामराज प्लान आया। अब कामराज प्लान में ये था कि जो क्रिटिक थे ना पंडित जवाहरलाल Nehru को, उनको अलग करने की बात थी। तो मुरारजी देसाई इस तरह के, तो लेकिन ये कि ये ना लगे कि सचमुच क्रिटिक ही हैं, उन्होंने शास्त्री जी को भी कहा कि आप भी इस्तीफा दें।
हाँ, वो तो क्लोजेस्ट माने जाते थे Nehru जी के।
हाँ हाँ तो फिर ताकि ये ना लगे कि भाई सब कुछ उनको, तो शास्त्री जी को, तो शास्त्री जी को मैंने कहा भाई अब चलिए, तो कहने लगे भाई ये गुजर कैसे होगा? मैं कहा क्यों? कहते मेरे पास तो कोई पैसा नहीं। ये सही भी था।
जी। होम मिनिस्टर रहने के बाद भी उनका पैसा नहीं था।
वो जो एमपी एमपी का एमपी का मिलता है उससे कितना गुजारा हो सकता है? मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं, उनको पढ़ाना है, क्या कर। तो मैंने कहा शास्त्री जी देखिए, आप मुझको हर महीने एक आर्टिकल लिख दीजिए। कहते मैंने लिखा ही नहीं कभी। मैंने कहा ये नहीं, जैसे भी आप लिखते हैं वो लिखिए। तो पहला तो मैंने कहा कि ये देखिए, आप लाला लाजपत राय को बहुत जानते थे, कहते हैं हाँ। मैंने कहा एक उन पर लिखिए पहले, फिर उसके बाद पंडित Nehru पे। तो अब मैंने क्या किया कि मैंने कांटेक्ट किया इधर Times of India, उधर अमृत बाज़ार पत्रिका होता था, आनंद बाज़ार पत्रिका, दिल्ली में Hindustan Times, और नीचे मद्रास में एक अखबार मेल हुआ करता था।
जी। अच्छा।
तो इनको कांटेक्ट किया, तो मैंने कहा भाई शास्त्री जी का मैं तुम्हें आर्टिकल दूंगा।
और तब आप वैसे कि इंफॉर्मेशन सर्विस में ही थे, तब आप एडिटर नहीं बने थे।
हाँ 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 नहीं अभी हिसाब से अभी जी हाँ मैंने उनको बताया, तो वो पहली दफ़ा सिंडिकेट कॉलम समझ लीजिए, तो वो वो पाँच सौ रुपया हर एक ने मान लिया।
हाँ, लेकिन आपने कोऑर्डिनेट किया कि उनका लेख छपे।
दो हज़ार उन दिनों में बहुत अच्छा तो शास्त्री जी बड़े खुश हुए वगैरह लेकिन कोई हाँ?
नेशनल हेराल्ड में नहीं लिखवाया? नेशनल हेराल्ड तो उनका अखबार था, Nehru जी का, उसमें नहीं।
नहीं नहीं वो वो पैसा भी नहीं देते थे तो ये पैसे देते थे उनका।
अच्छा। हाँ।
इन पे लिखा है और नेशनल चलपति राव ने एक दफ़ा शिकायत भी की थी वो एडिटर थे कि सब जगह छपता हमारे नहीं छपता।
हम्म।
मैंने कहा भाई तुम्हारे पैसा नहीं ना इसलिए कहाँ से? तो खैर तो ये अब शास्त्री जी को मैंने कहा ना कि दो हज़ार रुपया महीना हो गया सात सौ तो वो बहुत खुश थे तो, तो सिंडिकेट सर्विस जो मैंने आप शुरू की है वो वो तब से मेरे दिमाग में थी।
शास्त्री से शुरू कराई आपने। ऐसे ही आपने यूएनआई वो जो इस्टेब्लिश भी आपने ही की, मैंने सर्विस से निकल के, वो क्या वजह थी कि एक एजेंसी, मैंने पीटीआई तो थी ही बस।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वो वो देखो हाँ आलोक ये जमी हुई एजेंसी थी। अब मुलगांवकर चेयरमैन हुआ करते थे Hindustan Times में तो एडिटर थे लेकिन यूएनआई के चेयरमैन थे।
जी।
तो मैं उनसे मिला कर हैं?
अच्छा, यूएनआई मैंने बन गई थी ऑलरेडी, आपने टेक ओवर किया उसके पहले बन गई थी।
नहीं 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 बन रही थी उन दिनों में।
अच्छा, बन रही थी
तो <clears throat> मुलगांवकर मिलता था तो काफ़ी कुछ उनका ख्याल अच्छा था। तो उन्होंने सर्च लाइट एक अखबार हुआ करता पटने में, कहने लगा वहाँ चले जाओ, हमारा एडिटर बन जाओ।
पटना से। जी
मैंने कहा जी पटना कौन जाएगा, आप यहीं कुछ कर लीजिए। कहते भाई यहाँ तो वो एजेंसी की हम बात कर रहे हैं, तो ये जो पीटीआई एक मोनोपोली नहीं हम चाहते, ये यूएनआई यूपीआई किसी ने शुरू की थी वो बंद हो गई, तो अब यूएनआई तो ये <clears throat> छः अखबार मिलके Hindu, Hindustan Time, Times of India, सब एक्सप्रेस नहीं था बाकी सब।
जी।
तो मैंने कहा कि कहते हैं कि भाई उसको तुम कर दो। मैंने कहा सही है। अब मेरे दिमाग में देखिए ये था, मैंने कहा एक तो पीटीआई के बहुत लंबे लंबे पन्ने, वो एक टेक दो टेक थ्री टेक। मैंने शुरू किया कि भाई हम जो जितनी भी कहानी हो, कोई स्टोरी हो वगैरह, या तो एक तो टेक में नहीं तो दो टेक से ज़्यादा नहीं, और, और क्रिस्पी और सड।
हाँ, मतलब जितनी क्रिस्पी हो बिल्कुल एकदम सॉलिड छोटी।
दूसरा मैंने कहा भाई ये जो स्टाइल वैसा है, सीधा बात करो डायरेक्ट वगैरह। लेकिन पॉलिटिकल रिपोर्टिंग नहीं पहले होती थी।
ये सिक्सटी थ्री वगैरह की बात है या उसके बाद सिक्सटी एट?
ये हाँ नहीं मेरा ख्याल है ये उससे पहले की बात है।
उससे पहले की। अच्छा,
हाँ ये मेरा ख्याल है, देखिए सिक्सटी फोर में तो उनका हो गया, तो ये हाँ कोई सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री की बात हो।
सिक्सटी थ्री की बात है।
हाँ ये इसका सही है आपका कहना उसका।
जी हाँ,
तो वो ये जो चीज़ें, दूसरा ये कि मैं कुछ पर्सनल कांटेक्ट Hindustan Times से, Times of India, श्यामलाल हुए करते थे वगैरह।
आपके थे।
तो जब ये दोनों पहुंचती थी, अब मैं भी शुरू हो गया, तो वो दोस्ती के हिसाब से उन्होंने Hindustan Times ने तो आर्डर दे रखा था मलगांवकर ने कि चाहे यूएनआई की ज़रा देर से आए लेकिन उसको प्रेफर करेंगे।
लेकिन उसमें आप रिपोर्ट एडिटर होते हुए रिपोर्टिंग भी आपने की बहुत,
हाँ, उस वक़्त क्योंकि मैं अभी आया गवर्नमेंट से, तो मेरे गवर्नमेंट से बहुत कांटेक्ट थे, तो मुझे पता था क्या होता है।
इसीलिए
तो अब काफ़ी एक्सक्लूसिव खबरें शुरू कर दी ना, जिससे कि भाई हाँ, जैसे बहुत एक याद है कि भाई ये नागालैंड के साथ जो एक नागालैंड भाई आज़ादी चाहता वगैरह, लेकिन उनके साथ कोई बातचीत रोज़ होती थी।
यूएनआई का बातचीत हो रही थी जो
ये उनका अशोका रोड, अशोका होटल के साथ ही बिल्डिंग। तो मैं गया तो उनसे मैंने पूछा वो जो बात, मैंने कहा भाई रोज़ बातचीत होती है, ब्रीफिंग में होता है कि बातचीत हुई अच्छी कॉर्डियल, तो क्या बात क्या है? वो कहती बात यह है कि हम तो आज़ादी चाहते हैं और ये कहते हैं नहीं कुछ नीचे कुछ ऐसी बात। तो मैंने आके यूएनआई में वो खबर दे दी।
रिपोर्ट कर दिया।
अब ये कि भाई गवर्नमेंट को भी फ़ोन किया कि भाई ये मैं वो मैं खबर दे रहा हूँ। जब टिक्कर पे आई तो यशपाल कपूर हुआ करते थे प्राइम मिनिस्टर के साथ, तो उनकी फ़ोन आई, मुझे जानता भी था तो यशपाल, अरे भाई वो, वो जो खबर है उसको विड्रा कर लो। मैं क्यों विड्रा कर लें, वो तो ठीक है। मैंने पूछा गवर्नमेंट का वर्जन वो भी चला, अगर मिल जाए वो भी। कहता भाई नहीं ये गवर्नमेंट के इंटरेस्ट में नहीं है, कंट्री के हित में नहीं। मैंने कहा भाई नहीं, दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए। अब मेरी उस यूएनआई की बदकिस्मती या खुशकिस्मती क्या भी समझो कि अप्लाई कर रखा था कि भाई ऑल इंडिया रेडियो जो है वो भी ख़रीदे इसको। तो राज बहादुर मुझे याद है, छत आईएनबी मिनिस्टर थे, उनसे बहुत ताल्लुकात थे अच्छे। तो वो कहने लगे तुम कैबिनेट में मैं ले जाऊंगा तो कुछ दिलवा दूंगा तुम्हें। तो वो कहते हैं कि मैंने बताया कि मैंने उनको कहा भाई हम पीटीआई को कहाँ दस लाख पंद्रह लाख देते हैं, इनको दो लाख ही दे दो। तो अब जब कैबिनेट के सामने आया तो Indira Gandhi जी, मिसेस Gandhi ने कहा ये वो खबर नहीं आपने देखी क्या इस किस्म की खबर है, दो लाख नहीं एक लाख कर दो। सो एक लाख का नुकसान तब हो गया, वो उन्होंने बताया भी मुझे।
लेकिन इसके अलावा भी कोई इंसिडेंट है जब शास्त्री जी भी थोड़ा सा दुखी हो गए थे कि अरे आप ये क्या खबर देते हैं,
हाँ वो ठीक है, वो मैं अब अब हाँ हाँ मैं पहले तो शास्त्री जी के साथ था,
क्योंकि शास्त्री से आप ज़्यादा क्लोज थे। मैंने चलिए इधर से जी
अब यूएनआई का हो गया जब मैं बहुत ताशकंद में, तो वो रोज़ ब्रीफिंग हुआ करती थी वहाँ, क्योंकि जनरल अयूब और वो, तो ये ब्रीफिंग जो थी उस पर दे देते थे।
खबर आती थी,
मैं जानता था कुछ पाकिस्तान के जर्नलिस्टों को भी उर्दू की वजह से दूसरे से, तो मैं उनसे पूछता था भाई क्या तुम्हारे ब्रीफिंग हुई, तो उन्होंने भाई हमें तो ये बताया गया वगैरह। तो मैं उसमें अंदाज़ा कुछ लगा के मैं वो वो भी साथ एक तरीका ये क्या है कि मैंने कहा देखो कि खबर जो पीटीआई की है वो जाती है यहाँ से लंदन, लंदन राइटर के थ्रू। तो मैं कर गया था यहाँ फैसला पोस्ट एंड टेलीग्राफ से कि भाई हमारा आदमी यहाँ आ जाएगा और यहाँ वो सीधा आपको सुना दे करेगा, वो लिफ्ट कर देगा। तो ये दिन में दो दफ़ा वो आदमी पढ़ देता था या मैं ही पढ़ देता था, वो दूसरी तरफ ले लेता था। तो you and I was far ahead, क्योंकि वो तो एकदम हाँ वो था।
डायरेक्ट आ रही है,
तो ये एक चीज़ ही बात सुनी तो सब उससे कुछ यू एन आई का नाम वाम शुरू हो गया। और बाद में तो यू एन आई काफ़ी एक कंपटीशन इतना हुआ कि पीटीआई के रामचंद्रन हुआ करते थे, तो मुझे कहने लगे भाई देखो हम क्यों आपस में झगड़ते हैं, हम डोमेस्टिक ले लेते हैं तुम फॉरेन ले लो। मैंने कहा नहीं, अगर करना है तो तुम फॉरेन ले लो तो हम मैं डोमेस्टिक लूँ। तो वो उस पर कोई समझौता नहीं हुआ, फिर हम चलते रहे। लेकिन अब ये कि ये यूएनआई के जो लड़के थे, छोटी छोटी तनख्वाहें, लेकिन एक ऐसा सा जोश हो गया हम लोगों सब में कि अभी अब हम इसको बनाना है और पीटीआई को बीट करना है।
पीछे करना है।
तो उससे we will use to be the first to land and ज़रा छोटे से डायरेक्ट जो है क्रिस्प आपने जैसे कहा, पैरे छोटे छोटे बना के, और कोई भी स्टोरी को हम दो टेक से ज़्यादा नहीं करते थे, क्योंकि वो तो पीटीआई तो चलता रहता है,
लेकिन नायर साहब एक बात कहते हैं जो मुझे थोड़ा सा, मैं भी बहुत यंग एज में रहा, लेकिन उस समय मैंने लोग ये कुछ चर्चा करते थे कि जल्दी खबर देने की प्रतियोगिता में यूएनआई से कभी-कभी गलती भी हो जाती थी।
गलती भी हो जाती है, ये सही है।
ये आप मानेंगे कि जो रिपोर्टर होने के नाते यदि आप हड़बड़ी में, जैसे आज जो टीवी के ज़माने में होता है ना कि वो एक बार गलत चल जाए तो उस समय तो एजेंसी होती थी।
हाँ ये मानता हूँ, मैं मानता हूँ, हाँ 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 नहीं नहीं मैं मैं तो आपको एक बताता हूँ बात कि मेरा मिलिट्री में एक सोर्स था,
जी जी
वो लड़ाई चल रही थी 1965 बार,
जी
तो उसने कहा कि भाई वो आज 15 पैटन टैंक हमने उड़ा दिया।
अब फिफ्टीन को फिफ्टी सुन लिया मैंने,
हाँ।
तो वो अब चेक तो कर नहीं सकता, फिफ्टी चला गया वगैरह फिफ्टी, लेकिन बाद में पंद्रह निकला, पर बट बाय that time काफ़ी इवनिंग news में आ गया, दूसरे में आ गया, किया, लेकिन वो एक जग
सब जगह छप गया होगा। मतलब ये कि रिपोर्टर एडिटर होने के नाते आपको रिपोर्टिंग मज़ा आया, लेकिन कहीं आपको लगता है कि हड़बड़ी में करने के कभी कभी नुकसान हुए हैं, क्योंकि आप तो Statesman में भी रिपोर्टिंग करते थे, वो चाहे वो कैबिनेट रिशफल हो रहा है, अब उसमें
हाँ नहीं असल में कि भाई हाँ हाँ नहीं बच्ची हाँ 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 ये और नहीं और ये नहीं ये कि भाई मुझे याद है एक्सप्रेस में रिपोर्टिंग करता था, ये Emergency हट रही है, मेरा स्कूप था भाई भाई वो बहुत छपा उस दिन, वो बहुत फिर मुझे डिपैना हुआ करते थे यहाँ सेंसरशिप के लिए, तो मेरे दोस्त थे पीआईबी में, तो कहने लगे अरे यार ये क्या खबर तुमने दी, अब अभी तो तुम्हें कैद से आए हो बाहर, वो वीसी शुक्ला कहता है इसे फिर पकड़ लो। तो मैंने कहा यार पकड़ लो, लेकिन खैर तुम चेक कर लो खबर ठीक है। तो खैर वो खबर ठीक निकली। अब लेकिन उसमें रिस्क ये था कि क्या क्या, अब मुझे पंजाब में एक पुलिस ऑफिसर था आईपीएस, तो एक शाम को मैं गया तो वो कहने लगा नैयर साहब कुछ हो रहा है Emergency क्या? मैंने क्या हो रहा है? कहता है हमको कहा गया है कि भाई देखो कौन से विनेबल कैंडिडेट हैं उनके नाम दो। मैंने कहा अच्छा, अब ये तो बहुत, तो मैंने कहा किससे चेक करूं, सेशन वगैरह तो ये तो मुझे कोई, मैंने ये हमारे ड्यूरिंग that Emergency एक एक्सप्रेस का बोर्ड रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया था, तो जिसमें कमलनाथ था, तो कमलनाथ उसको उस वजह से और दूसरा पंजाबी के नाते से, तो मैं सुबह सुबह उसके घर पहुंच गया, ये जब खबर उसने मुझे शाम को दी उस आदमी ने, तो मैंने कमलनाथ चाय चाय पी रहा था, तो अब मैंने कहा कि भाई ये कैसे इससे पूछूं कि भाई कि वो इससे कंफर्म हो।
कुछ हटने वाला है।
तो मैंने कहा कि अगर मैं पूछा कि भाई Emergency तो तो कोई, तो मैंने ऐसे ही पूछा, मैंने कहा कमलनाथ तुम तो छिंदवाड़े से मुझे पता लड़ रहे हो, लेकिन संजय Gandhi कहाँ से लड़ेगा?
कमलनाथ संजय Gandhi के दोस्त थे।
कहते हैं वो हमने अभी चंद्रशेखर अहमदाबाद में कैद है तो उसको भेजा है उसके लिए।
लेकिन तुम्हें किसने बताया?
बस कंफर्म हो गया।
तो कंफर्म हो गया। तो और मैंने उस पर कर दिया, वो बहुत बड़ी खबर निकली वगैरह। तो इस तरह के कोई मिल जाते थे। यह लेकिन ये था कि भाई यू एन आई के, क्योंकि मैं खुद एडिटर भी था, रिपोर्टर, तो इसलिए इसमें रिस्क लेता था।
देखिए स्टेट्स जी।
ये ज़ाहिर है कि मैंने कहा कि रिस्क में कभी ना कभी हो जाती है, लेकिन रिस्क लेता। लेकिन उसका ये हुआ कि अब आ, मुझे याद है स्पेक्टेटर का एडिटर यहाँ आया और मैं उनके लिए लिखता था लंदन में, तो Statesman में था, तो मुझे कहने लगा कि भाई, बाद में Statesman में जब, तो कहने लगा ये क्या हुआ भाई, मैं गया हूँ तो नहीं, लेकिन आती तो हो, मैंने देखा तो ये U N I U N I बहुत हो गया, क्या किया? तो मैंने ऐसे ही बताया कि भाई होता है। तो उसने फिर जाके एक आर्टिकल भी लिखा इस बात पे। लेकिन ये कि भाई जैसे लोग जी मैंने आपको बताया कि थोड़ा सा रिस्क और और ये कि भाई कोशिश टू लैंड फर्स्ट, ताकि उनको पता चल जाए कि भाई खबर है वगैरह, तो तो उससे कुछ ये तब ये तब मैं आपको बता रहा हूँ कि ये हमारा दफ्तर खान मार्केट के ऊपर हुआ करता था।
देखिए Statesman की बात हम करें। जी। जी।
तो क्योंकि मुझे शास्त्री जी को जानता था, तो मैंने ये बिल्डिंग जहाँ पे यू एन आई अब है, हाँ, ये मैंने वहाँ से दौड़ाया था।
वो अलर्ट कर।
ये अशोक मेहता का घर हुआ करता था।
हम्म। ये जो मैं क्या जाना चाह रहा था कि Statesman में जिस समय इंसाइट वगैरह या इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग, चूँकि India में एक तरह से वो पहला फेज था, Hindustan Times Times of India तो करता नहीं था, सो वो मैंने उस समय आपने शुरू कराया या साहे साहब एस साहे भी थे और
नहीं नहीं, मैंने शुरू किया कि अब जो पॉलिटिकल रिपोर्टिंग था ना, वो करते नहीं थे।
जी।
अगर ये कोई गवर्नमेंट से डरता था, कोई पार्टी से, या अखबार वालों का रिवाज नहीं था।
जी।
मैंने शुरू किया, मैं मुझे याद है कि अब पंडित Nehru का तो डेथ हो गया,
फेज ही नहीं था।
अब कौन होगा? सो मैं इधर शास्त्री जी को जानता था। शास्त्री जी कहने लगे नहीं, को पार्टी में बहुत कुछ झगड़ा है, हम कोशिश कर रहे हैं कि इकट्ठा होने की। तो मोरारजी के बाद गया तो मोरारजी का वो लड़का जो था कांति, उसने कहा मुझे देखते ही, अरे उसको अपने आदमी को लाल बहादुर को कहो बैठ जाए, क्योंकि ये तो हम जीत रहे हैं, ये लिस्ट वगैरह बताई। तो मैंने आके ये खबर दी कि भाई Morarji Desai was the first to throw his hat in the ring. ये एक फ्रेज है, हाँ नहीं दिए ना, तो ये फ्रेज ये वहाँ अमेरिका से सीखा होगा।
ये तो एजेंसी में दी होगी। ये हाँ, ये ना
लोग उस खबर का इतना हुआ कि मैं जब वो करके अब पार्लियामेंट हाउस गया तो कामराज उतर रहे थे सीढ़ियों से, मैं वो चढ़ रहा था, तो मुझे कहने लगा thank you very much, thank you very much, बस।
अच्छा,
मैंने कहा ये थैंक यू किस बात का कहा? जब पार्लियामेंट वो हॉल में पहुंचा और सेंट्रल हॉल में, तो सबने कहा तुमने सौ वोट का फर्क डाला, सौ वोट में। मैंने कहा किस लिए? कहते हैं वो जो खबर है। मैंने कहा भाई मेरे दिमाग का, क्योंकि मैं पीआईबी से आया था, अब ये तो कभी ख्याल नहीं था।
आपका आइडिया नहीं था कि
तो मैं मोरारजी के पास गया, मैंने कहा मोरारजी भाई देखिए कि अगर इसका कुछ हुआ तो विटिंगली नहीं हुआ, अनविटिंगली होगा, मैं नहीं, मैंने ये अंदाज़ा ही नहीं लगाया था होगा। कहते नहीं तुमने शास्त्री जी की मदद तो की ना। मैंने कहा जी मैंने, <laughs> मैं आप बता रहा हूँ।
अच्छा,
कहता नहीं शास्त्री को तरीका आता था देने का काम, हमें मुझे तरीका नहीं आता होगा इस तरह। वो आखिरी दम तक, बल्कि जब वो प्राइम मिनिस्टर भी बन गए तो वो इस बात को नहीं भूले, क्योंकि मैं जो प्राइम मिनिस्टर बन गए तो मैंने उनको मुबारकबाद देने गया। मैंने कहा मोरारजी भाई मुबारक हो, ये काम तो बहुत होगा। हाँ कम होता अगर तुम उस वक्त मुझे प्राइम मिनिस्टर बनने देते तो। मैंने वो उनके दिमाग में रहा आखिर तक। लेकिन मैं कह रहा हूँ कैसे हुआ।
मतलब ये इस तरह के खतरे होते हैं कि आदमी को जो पॉलिटिशियंस हैं, मतलब प्राइम मिनिस्टर लेवल पर या बड़े, वो एक तरह से आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि Kuldip Nayar हमारे साथ हैं, हमारे दुश्मन हैं या दुश्मनों के साथ हैं।
हाँ ये हाँ, हाँ, बहुत, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। और ये मेरा आम का था कि ये शास्त्री का आदमी है।
ये समस्या आपको उससे, और बाद में
अब जैसे मिसेस Indira Gandhi,
वो भी तो आपको विरोधी मानने लगी, जबकि आपने तो मोरारजी का विरोध किया।
हाँ वो कह, वो कह, वो कहने, हाँ वो कहते हैं नहीं ये तो आदमी शास्त्री का। अब शास्त्री का क्या आदमी भी शास्त्री के साथ काम किया, लेकिन लेकिन इसका तुम देखो कि लोग, जब मैंने आपको कहा हो गया तो वो कामराज ने कहा, मैंने क्या यार ये बड़ा मीटिंग। तो अब मैं पहुंचा अपने दफ्तर में तो कहने लगे शास्त्री जी के यहाँ से बहुत दफ़ा फ़ोन आ चुका है। तो मैं क्या, मैंने कहा तो शास्त्री जी टहल रहे थे, उनका काम यही था, ज़रा जिनसे बात करते थे टहल के बात करते थे, यूपी का तरीका ये। तो मुझे देखा तो आए, कहने लगे नो मोर स्टोरी, हो गया काम, बस खत्म। मैंने कहा देखिए इसको भी ये नहीं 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 अच्छा लगा उनको भी कि भाई भाई इसने मेरी मदद की है वगैरह, लेकिन आप कोई स्टोरी नहीं करना।
उनको भी बुरा लगा। अच्छा अच्छा, हाँ वो करना।
मैं बड़ा हैरान, और मैंने ये तो लोग सच में कह रहा हूँ कि उस वक्त ये मैंने रियलाइज़ किया कि भाई प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो तो और चीज़ है, वो, वो प्रेस नोट दिए, लेकिन जब आप अखबार में या एजेंसी में आए हो तो यहाँ पे जो भी आप लिखते हो बड़ी ध्यान से लिखना चाहिए, यूज़ ऑफ वर्ड्स, और बहुत ऑब्जेक्टिवली, और देखना चाहिए इसका क्या असर इसका होगा, वो उस वक्त मैंने सीखा। एक सबब।
ये Statesman वाली बात मैं कह रहा था कि वहाँ आपने रिपोर्टिंग भी की और कॉलम लिखे, इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी शुरू कराई।
हाँ और हाँ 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 अच्छा।
वो उसमें मैंने वो शुरुआत आपने तो की, लेकिन उसके बाद क्या प्रेशर जिसको कहना चाहिए पॉलिटिकल या ईरानी के प्रेशर जिसकी वजह से ज़्यादा नहीं चल पाए।
नहीं, ईरानी तो बाद में हुआ, मुझे पहले ये जे आर डी का कुछ शेयर थे टाटा के, तो पालकी वाला हुआ करता था उसका डायरेक्टर। तो एक दफ़ा मुझे फ़ोन आया बॉम्बे से कि पालकी वाला चाहते हैं कि आप आइए, तो हमने आपका टिकट कल का करवा दिया है वगैरह वगैरह। तो पहुंचा वहाँ पालकी वाला, तो जे आर डी भी बैठे हुए थे, तो पालकी वाला तो पास, तो मुझे जे आर डी ने पूछा कि देखिए मैं तो बहुत परेशान हूँ, मेरे शायद दस या बारह परसेंट शेयर हैं Statesman में, लेकिन क्योंकि टाटा के नाम से मशहूर है तो सब मेरी बदनामी होती है, तो आप जो भी करते हैं उसका तो मुझे भुगतना पड़ता है। तो मैंने कहा जी कोई ऐसी बात? कहते हैं हाँ अब ये जो चला हुआ है ये इसका क्या करें, क्योंकि मुरारजी भाई और इंदिरा जी और सबका था।
सबकी लड़ाइयाँ होती थी,
हाँ मैंने कहा जी कि हम हम तो वही जो रिपोर्ट होता है करते हैं। हाँ दूसरे नहीं करते क्योंकि ज़रा डरते हैं, हम पूरी तरह कोई Statesman इसका करें। कहने भाई नहीं नहीं देखो कि भाई मैं इस पे कुछ तुमको सोचना पड़ेगा। और ये जो ईरानी है ये कौन है? मैंने कहा ये पालकी वाला तो लाया। कहते ये पालकी वाले का शायद नेफ्यू है। कहते I don't like him at all, I don't like his face, I don't like him, लेकिन मैं क्या करूं? तो मैंने कहा जी अखबार तो वही रन करता है। कहता है मैं तो अब रिज़ाइन करूंगा वगैरह। उसने अपने इस्तीफे वो बाद में अल्लाह होता है, लेकिन वो मैं कहूँगा कि Statesman में वो जो एक ऑब्जेक्टिविटी थी या उसका स्टेटस था और उसको ख़त्म किया तो ये ईरानी ने किया।
शेर हटा दिया।
ये स्वतंत्र पार्टी से आया था तो ये उसने अपना पॉलिटिक्स वगैरह उसमें किया।
जी हाँ।
तो पहले तो उसने देखा कि मेरे साथ ठीक है, फिर हाँ अब मैं रेजिडेंट था तो हाँ तो वो उधर था नानपोरिया, नानपोरिया को कुछ पॉलिटिक्स इंडियन से, तो ये मैं कॉलम लिखता था बिटवीन द लाइंस.
आप रेजिडेंट एडिटर थे ना तब आप तब आप रेजिडेंट एडिटर थे दिल्ली के। जी हाँ।
तो वो ईरानी ने बहुत कोशिश की कि भाई तुम ऐसे लिखो वैसे लिखो, अब मैं नहीं कोई एक कान से सुनता दूसरे थे। फिर ईरानी बहुत खिलाफ हो गया कि भाई, और यहाँ तक कि उसको छोड़ना पड़ा मुझे वो Statesman को, क्योंकि पालकी वाला से मैंने बात की गया कि मैंने कहा ये देखिए आपका कर रहा है। पालकी वाला ने कहा कि भाई I sympathise with you but I can't do anything. So
तो इसमें पॉलिटिकल प्रेशर ज़्यादा नहीं था, ईरानी की पॉलिटिक्स ज़्यादा थी, ये कह सकते हैं।
हाँ, पॉलिटिकल प्रेशर, बल्कि पॉलिटिकल प्रेशर था ही नहीं कोई उस वक्त, कोई ऐसा नहीं था कि भाई तुम्हें यह लिखो, यही ये इसका अपना पॉलिटिक्स था, इसका पॉलिटिक्स था स्वतंत्र पार्टी, वो राजगोपालाचार्य जी की होती है, तो इसका ये पॉलिटिक्स था उसने।
ऐसे ही एक्सप्रेस में आप एक्सप्रेस news सर्विस के एडिटर थे और वहाँ भी खूब आपने रिपोर्टिंग भी की और Emergency वाले उसमें एक तरह से नाराज़गी, लेकिन आप क्या पॉलिटिकल एक्टिविस्ट तब बन गए थे या आप जर्नलिस्ट के नाते आपको जिसको कहते जेल जाना पड़ा?
हाँ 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 हाँ, लेकिन उसमें बस नहीं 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 नहीं, लेकिन नो जर्नलिस्ट था, लेकिन अब पॉलिटिक्स में करता था तो इसलिए लोग पॉलिटिकल, लेकिन मैं रहा जर्नलिस्ट, ये मैं नहीं कहता, मैं अपने ज़मीर से कह रहा हूँ कि मैं जर्नलिस्ट। लेकिन अब एक्सप्रेस में खुली छुट्टी थी, रामनाथ गोयनका को भी इंटरफेयर नहीं किया, तो अब मैं रन करता था और जो मर्ज़ी हम करते थे वो छपता था। अब Emergency जब लग गई तो मैं इनको कहा करता था रिपोर्टरों को, वो कुम्मी कपूर भी थी उसमें, तो मैंने कहा देखो,
एच के दुआ भी थे
हाँ एच के दुआ तो वो स्पेशल कॉरस्पॉन्डेंट थे, लेकिन कुम्मी पर रिपोर्टर थे।
आपके साथ ही स्पेशल थे जी।
तो मैंने इनको कहा कि देखो कि भाई अब आप जो लिखोगे वो सब छाप तो नहीं सकते, लेकिन पॉस्टेरिटी के लिए कभी तो ख़त्म होगा, तुम लिखा करो वगैरह। पर कितना नहीं लिखा नहीं उन्होंने, लेकिन लिखा। लेकिन ये कि अब एक्सप्रेस में एक्सप्रेस news सर्विस ज़रूर था, लेकिन मुलगांवकर को इंटरेस्ट नहीं लेते थे, वो आए अपना एडिटोरियल किया तो चले गए। अजित भट्टाचार्य जी था मेरे साथ कुलीग, वो एडिटोरियल में भी कोई खबर वगैरह वो तो सारा मैं ही करता था, और खूब जो Emergency में मैं कह सकता हूँ कि एक्सप्रेस ने जो रोल प्ले किया वो बहुत, और उसका यही कारण था कि हमारे यहाँ फ्री हैंड थे।
लेकिन क्या जेल आपके लिखने की वजह से जाना पड़ा?
हाँ हाँ जाना पड़ा। वो इसीलिए कि अब ये कि भाई मुझे वार्निंग भी आई और कि भाई ये तुम जो कॉलम लिखते हो ये हर दफ़ा अटैक करते हो इन लोगों को, तो ये ठीक नहीं है। आ, वो मुलगांवकर ने एक दफ़ा, क्योंकि मुलगांवकर मिलता था सबसे, तो मुलगांवकर ने कहा कि भाई, और सबसे ज़्यादा रामनाथ गोयनका, रामनाथ गोयनका बॉम्बे में रहते थे, आए मेरे पास, कहने लगे कुलदीप ये तो मैं पता नहीं कह सकता कि भाई क्या तुम्हारे साथ करेंगे, लेकिन जहाँ भी मैं गया हूँ कांग्रेस वाले तो कहते हैं कि भाई इसको किसी ना किसी तरह कुछ करो। तो कांग्रेस की हुकूमत थी, तो जब वो उसने वार्निंग दी तो मेरा ख्याल था, तो निखिल चक्रवर्ती हमारे दोस्त थे, वो ज़रा उनका एस्टेब्लिशमेंट से भी तल्लुक था, तो मुझे उसने कहा कि भाई देखो तुम अपने घर में कोई चीज़ वीज़ है तो निकाल दो, मैंने सुना है कि तुम्हारे घर पे छापा लगेगा। जो भी हो, दूसरे दिन वो सुबह सुबह वो आए पुलिस वाले, तो मैंने कहा हाँ देखिए घर, कहते जी नहीं सर्च वारंट नहीं, हमारे पास तो आपके अरेस्ट वारंट है। तो मैंने वो देखा अरेस्ट वारंट, तो मैंने कहा चलिए फिर क्या था। लेकिन वो जो था वो सिर्फ इसीलिए कि मैं लिखता था, और तो मेरा काम, तभी तो वो मेरी बीवी ने हैबस कॉर्पस पिटीशन किया, तो ये जस्टिस रंगाराजन और जस्टिस अग्रवाल ने मुझको छोड़ दिया। तब
बहुत जल्दी आपको ज़्यादा दिन तो रहना नहीं पड़ा।
नहीं, फिर भी होते होते तीन महीने फिर भी रहा।
हाँ।
हाँ, तो तीन महीने तो वो नहीं तो पता नहीं कितनी देर रहता, वो तो Emergency एंडलेस टनल थी। तो उन्होंने कहा भाई ये ना पॉलिटिकल पार्टी में है, जर्नलिस्ट है, तो, तो उस वक्त लूप होल था, तो उसने हमको मुझको छोड़ दिया तीन महीने। लेकिन बाद में गवर्नमेंट ने वो भी कस दिया, फिर उसके बाद किसी को छोड़ा नहीं। वो तो
मतलब उस मामले में देखा जाए तो बहुत एडिटर्स जेल नहीं गए थे, आप अकेले एक तरह से इसको कहना चाहिए कि उस सीनियर लोगों के नाम पे हाँ वो पॉलिटिकल भी करता था।
नहीं, कोई भी नहीं गया ना, ना कोई तो कोई शुरू में मलकानी वलकानी को पकड़ा, लेकिन वो तो पॉलिटिकल रीज़न से वैसे कोई जेल नहीं गया।
जी
बल्कि मैं तुम्हें बताऊं कि मैंने एक प्रेस काउंसिल का मेंबर था ना, तो मैंने प्रेस काउंसिल में सवाल उठाया, ये जस्टिस आयंगर था शायद उसका चेयरमैन,
जी।
तो मैंने कहा भाई प्रेस काउंसिल को एक रेजोल्यूशन तो पास करना चाहिए, सेंसरशिप को कंडेम करते हैं। कहने लगा क्या फ़ायदा, छपेगा नहीं। मैंने कहा जी सवाल छापने और प्रिंट वाले का नहीं है, पॉस्टेरिटी में को जब खोले जाएंगे कागज़ कहेंगे हाईएस्ट बॉडी है ये प्रेस काउंसिल, इन्होंने कंडेम तक नहीं किया। तो कहते हैं अच्छा वो लोकल जो कास्ट हैं पुलिस काउंसिल के मेंबर उनको बुलाया जाए, वो बुलाए, लेकिन उन्होंने सब ने मेरी कोई बात मानी नहीं, कोई नहीं कंडेम किया। बल्कि बाद में जब वो वाइट पेपर निकला तो उसमें मुझे पता चला आयंगर ने चिट्ठी लिखी हुई है, उसमें मौजूद थी वीसी शुक्ला को कि विद ग्रेट डिफ़िकल्टी मैंने मैनेज किया है कि कुलदीप बहुत चाहता था रेजोल्यूशन पास हो, लेकिन मैंने पास नहीं होने दिया।
एक प्रेस काउंसिल तो भंग भी कर दी गई थी ना कुछ समय उस समय बाद में।
वो बाद में, बाद में, पहले उस वक्त थी, बाद में तो फिर उन्होंने भंग इसलिए कर दिया कि कोई प्रेस काउंसिल दूसरी भी रिकॉन्स्टिट्यूट किया तो, लेकिन वो जर्नलिस्टों के खिलाफ नहीं थी, आफ्टर ऑल उनका भी फेस था ना।
Kalam Gawah Hai कार्यक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है। हम बातचीत कर रहे हैं जाने माने संपादक और राजनयिक राजनेता पूर्व सांसद Kuldip Nayar जी से। नायर साहब, हम जो बात कर रहे थे Emergency वाली, आपने कुछ बातें बताई, लेकिन जिस तरह से प्रेशर कलम के लिए लिखने की, उस समय तो टीवी मीडिया उतना था ही नहीं दूरदर्शन के अलावा, किस तरह के प्रेशर और कितने मीडिया झुका, जैसे वो कहा जाता है ना, आडवाणी जी कहते थे कि भाई झुकने को कहा था तो पूरा लेट गए, लेकिन कई लोग जो राज्यों में थे, कोई मलयालम में या तमिल में या राजेंद्र माथुर हम याद करते हैं मध्य प्रदेश में, ऐसे कुछ अखबारों ने अपने अपने ढंग से विरोध भी किया। आपका क्या मानना है?
नहीं, Emergency में चाहे कम नहीं किया लेकिन विरोध था, और ये एक दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू भी आता था, बिटवीन the lines ही आ जाता था, लेकिन और उस वक्त Emergency थी, भाई आपको पकड़ लिया जाएगा। आज तो Emergency नहीं है, आज तो भाई जो मर्जी लिखो क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में सब कुछ है।
जी।
लेकिन आज अखबार वाला खुद जर्नलिस्ट बह गया, क्योंकि जर्नलिस्ट जब बह जाए तो फिर तो क्या है।
हम्म। जी।
मोदी के जो प्राइम मिनिस्टर मोदी के ऐद में ये हुआ कि जो जर्नलिस्ट है वो अपने आप को पॉलिटिसाइज कर लिया बहुत नहीं, और वही को कुछ, कुछ थोड़े से कांग्रेस के हो गए, कुछ इस तरह हो गया, तो वो जो ऑब्जेक्टिविटी थी ना पॉलिटिक्स में और उसकी रिपोर्टिंग में, वो अब नहीं रही।
आपने सेंसरशिप की बात की थी, तो सेंसरशिप के बावजूद कैसे लोग, कभी जुडिशरी पर लिखा जा रहा है कि कभी नेताओं को, जो आपने कहा बिटवीन द लाइंस, और उस समय में क्या वीसी शुक्ला या Indira Gandhi या दूसरे नेताओं के प्रेशर किस तरह आते थे?
वीसी शुक्ला तो मेरा मतलब अब डिफेंस पहले प्रोडक्शन में था, दोस्त था, तो अब ये हुआ कि जिस दिन ये लगाया उन्होंने प्रेस सेंसरशिप, तो दूसरे दिन कुछ लोग मिलके मिसेस Gandhi को, जिसमें वो जैन थे जो कि नव भारत टाइम्स के हुआ करते थे, हैं अक्षय कुमार जैन, वो ज़रा रहते थे एस्टेब्लिशमेंट के पास भी वगैरह था, हाँ हाँ, तो वो मेरे पास आए, उनसे मिलके मिसेस Gandhi से, तो वो कहने लगी कि मिसेस Gandhi का इशारा आपकी तरफ था, तो इसलिए मैं कि भाई क्या हुआ, ये बड़े बड़े एडिटर, ये बड़े बड़े तनख्वाह पाने वाले, बड़े बड़े नाम, not a dog has barked.
अक्षय कुमार जैन, अक्षय कुमार जैन सरकार से, वो और रतनलाल जोशी दोनों ही उस समय थे। अच्छा,
तो अब ये जो not a dog has barked, तो ये मुझे तो बहुत बुरा लगा। मैं उसी वक्त उठा तो मैंने Times of India का दफ्तर था एक्सप्रेस के पास, फिर उधर पीटीआई का वगैरह सब क्या, मैंने भाई कल प्रेस क्लब में सुबह दस बजे मिलेंगे। तो अब थ्रू माउथ रात को काफ़ी, तो जब मैं पहुंचा वहाँ पे तो वहाँ पे सारा हाल पड़ा पड़ा था, सौ से ज़्यादा जर्नलिस्ट था। तो मैंने उठ के कहा कि देखो कि भाई यहाँ पे हम इकट्ठे मैं इसलिए हुए हैं, मैंने क्या कि ये जो सेंसरशिप है हम इसके ख़िलाफ़ बात करेंगे, और मैं तकरीर नहीं चाहता, एक रेजोल्यूशन पास किया हुआ है मैंने अडाप्ट, वो आप अडाप्ट कर लीजिए। तो मैंने कहा कि भाई we condemn the imposition of the censorship and we call upon the government to withdraw it unconditionally. और किसी ने कहा जी वो कुछ उन्होंने रात को लोगों को भी पकड़ लिया, एडिटरों को, तो मैंने उसमें ऐड कर दिया कि भाई some editors have also been detained, तो उनको किया जाए वगैरह। सिंपल, कोई ऐसा हमने Emergency का उसमें वर्ड नहीं, लेकिन सेंसरशिप का उसमें ज़रूर वर्ड है। तो मैंने कहा भाई तुम लोग कुछ ना करो, मैं ये अपने दफ्तर से भेज रहा हूँ प्राइम मिनिस्टर को भी, प्रेसिडेंट को भी और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को भी। लेकिन अगर कोई दस्तखत करना चाहता हो तो ये मैं छोड़ रहा हूँ यहाँ पे प्रेस क्लब की वो मेज़ पे। अब I was surprise कि 103 आदमियों ने उस पर दस्तखत किए उस वक्त। खैर एनीवे वो बाद में मैंने लिया। तो शुक्ला की मुझे फ़ोन आई कि भाई वो वो लव लेटर कहाँ है? मैंने कहा कौन सा लव लेटर, मैं समझ तो गया। कहता वो जो वो दस्तखत किए हैं उन्होंने, हमारी पुलिस पहुंची लेकिन तब तक तुम ले चुके थे। मैंने कहा तो मैंने कहा यार ये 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 तो बात अब ठीक नहीं ना, कुछ journalism की बात है। तो कहता देखो ये राज बदल गया है, ये अब संजय गांधी का राज है, ये ऐसे मत बात करो, हमें पता है कैसे करते हैं। मैंने कहा अच्छा। कहता तुम तो दोस्तों आओ ना मिलो तो। मैं कहा हाँ आ जाता हूँ। मैं गया, कहने लगा देखो भाई कि अब वो बात अलग है, संजय गांधी वो कह रहा है कि कौन से लोग हैं उनका पता लो, तो तुम्हारे पास वो लिस्ट है। मैंने कहा है। कहता दो। मैंने कहा देखो हम दोस्त हैं लेकिन वो तो नहीं ना दे सकता। तो कहता पता फिर क्या होगा तुम्हारे साथ? मैंने कहा अब क्या होगा, अब जो होगा होगा। और रात को यूनुस उनका साथ था ना, वो कह रहा था कि उसको क्यों नहीं कैद करते, तो तुम्हें कैद भी कर सकते हैं।
मोहम्मद यूनुस।
मैंने कहा भाई कैद कर लोगे तो क्या, अब कभी मैंने कैद देखी नहीं, जेल तो ये भी कर लेंगे देख लेंगे, लेकिन वो नहीं मिलेगा। तो खैर उन्होंने मुझे पकड़ भी लिया इसी बात में वगैरह, और वो मेरे पास अभी तक पड़ा, वो चिट्ठियाँ उनके दस्तखत वगैरह हैं। लेकिन ये कि प्रेशर नहीं बल्कि ओपनली, ये तो कोई प्रेशर
लेकिन मैंने लोगों ने लेकिन फिर भी रजिस्ट किया था उस समय पर, तो ये बात
हाँ कुछ लोगों ने किया। और मैं कह सकता हूँ लोग कि जब जब मैं जेल के वक्त जा रहा था पहले, तो काफ़ी लोग बोल रहे थे वगैरह। जब तीन चार महीने के बाद मैं जेल से वापस आया तो फिर मैंने वही शुरू किया कि अब पिकअप द थ्रेड के भाई लोगों को इकट्ठा करें वगैरह। तो गया, कोई तैयार नहीं था आने को प्रेस क्लब। मैंने कहा इतना डर, मैंने कहा भाई किस बात का डर? नौकरी का, सबसे ज़्यादा नौकरी, क्योंकि अब ये कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम आ चुका था, वो तलवार लटकी थी, तो नौकरी नौकरी के सिलसिले से ये जर्नलिस्ट हैं कोई बहुत बहुत कम, मगर क्योंकि मैंने प्रेस काउंसिल में कोई नहीं मेरे साथ था पूरा, बिल्कुल
लोगों ने गड़बड़ किया। नायर साहब, एक बात जिस तरह से सामने आती है कि जिस आपका, क्योंकि फिर जैसे कहना चाहिए पत्रकारिता के बाद गुजराल साहब ने भी आपको राज्यसभा में भी नॉमिनेट कर दिया, तो ये एक पॉलिटिकल एफिलिएशन आपको लगता है कि इस तरह की जो journalism आपने किया शायद वो इंडिपेंडेंट journalism या निर्भीक journalism की वजह से कहें, या ये कहें कि चूँकि उनको लगता था कि आप उनके विचारों के उन्हें समर्थक हैं, उनके क्लोज हैं, जिसकी वजह से आपको राज्यसभा में आपको लाया गया।
नहीं। दो दोस्त तो था, हाँ नहीं दोस्त तो था, ये तो सही है, लेकिन अब वो चाहता था कि भाई ये जो नॉमिनेशंस हैं ये ज़रूरी नहीं कि पॉलिटिशियन वगैरह की करूं, मैं और जगह से भी करूं। जैसे शबाना को लिया फिल्म से, मुझको लिया journalism से, आ, एक और थे जिनको लिटरेरी पे लिया, कोई ऐसा के लोग, तो उसने ये कोशिश की।
जी हाँ।
ये सही है कि दोस्ती थी, लेकिन ये कि भाई वो अब नॉमिनेशन पॉलिटिकल फील्ड से नहीं किया। उसने कहा कि भाई जो लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में कि वो लोग जो कि एक लिटरेरी या आर्ट के हैं वगैरह उनको लिया जाए, तो उस, वो, वो उसके
पढ़े लिखे मतलब ये कोई पॉलिटिकल जिसको कहना चाहिए Indira Gandhi का विरोध किया उसका इनाम नहीं था।
ना, ना, मैं नहीं, मैं नहीं, मैं नहीं समझता उसका बिल्कुल। वो तो एक वो जर्नलिस्ट लगाना था, वो एक जर्नलिस्ट मैं था, उसका दोस्त था, वैसे भी जर्नलिस्ट में उस वक्त मतलब नाम था इसलिए।
लेकिन आप जिस तरह से एमपी के रूप में भी लिखते रहे बाद में भी और लगातार लिख रहे हैं, ये एक दूसरा फेज़ आया नाइन्टी वन जिसको कहना चाहिए कि अयोध्या बाबरी मस्जिद गिराए जाने का, और वाजपेयी की भी सरकार आ गई थी। वो आपको लगता है कि मीडिया में इस तरह में अपना लिखने का क्या असर होता था? कई लोग तो आपको प्रो पाकिस्तानी तक आपको करार दिया गया, मतलब <laughs> कहना चाहिए कि सारा नेशनलिज्म होते हुए भी।
हाँ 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 हाँ।
तो ये क्या वजह रही कि जिससे आपको एक एंटी हिंदू एंटी India तक कहने की नौबत आ गई?
देखो इसलिए कि भाई अब हिंदू के नाम पर, हाँ आवाज़ नहीं, अब आज़ाद से बहुत अच्छे था, मतलब अटल जी के साथ तो बहुत दोस्ती थी।
जबकि वाजपेयी आपको जानते थे, वाजपेयी भी आपको अच्छी तरह जानते थे, आडवाणी भी जानते थे।
जैसे उनके घर पे जाऊं तो कहूँ कि अटल जी अभी प्राइम मिनिस्टर वगैरह नहीं थे, अभी तो मिनिस्टर सिर्फ एमपी थे।
पहले जान
तो अटल जी को, तो अटल जी वो, वो कचौरियाँ वो चांदनी चौक से मंगाया करते थे, भाई तुम्हें बहुत पसंद है, तो उनसे तो बहुत दोस्ती थी। तो इसलिए अटल जी फिर जब बन भी गए तो खैर उनसे बहुत दोस्ती रही। और यही कि भाई पाकिस्तान से भी जो थोड़ा बहुत नवाज शरीफ वगैरह से बात हुई तो उसमें भी मैंने कुछ पार्ट प्ले किया। मैंने कहा अटल जी भी चाहते थे कि किसी तरह ख़त्म हो। ये जो बस का आइडिया था वो बस में ले जा रहे थे सेक्रेटरियों वैक्टरियों को वगैरह। मैंने कहा अटल जी ये तो एक मैसेज देना है हमने, तो इसमें तो पॉलिटिकल आदमी लेके जाइए, ये क्या आप कोई जर्नलिस्ट ले जाइए, कोई आर्टिस्ट ले जाइए, जो जो ताकि। तो फिर उन्होंने बदला रातों रात, और ब्रजेश मिश्रा जो थे उनको कहा कि भाई ये सेक्रेटरी वैक्टरी और वो पॉलिटिशियन जाएंगे इसमें, वो जाएंगे, तो सब लोगों दूसरे गए। तो ये तो अटल जी था, और अटल जी ने उस वक्त, और वहाँ पे भी जाके मैं आपको आलोक जी बोल कह सकता हूँ कि जो अटल जी ने वहाँ तकरीर की, वो ये रिसेप्शन थी, उनका एक था जंग न होने देंगे, उनका एक है वहाँ, तो उससे इतनी बढ़िया तकरीर, अगर उस दिन वो, वो पाकिस्तान में कहीं स्टैंड करते कि भाई मैं प्रेसिडेंट, तो वो जीते जाए।
कविता है।
पाकिस्तानी जो थे मेरे पास बैठे हुए, वो कहने लगे भी देखो इसके बाद वो नवाज शरीफ बोलेगा, तुम्हारा दोस्त है उसे कहो नहीं बोले, क्योंकि उसकी अब स्पीच नहीं, ये तो अटल जी की स्पीच जमी।
हम्म।
तो मैं गया भी उसके बाद, वो कहता है नहीं मैं पागल हूँ बोलूँगा वगैरह, क्योंकि अटल जी ने एक इस चीज़ को बहुत ऊंची ले गए और सिर्फ India पाकिस्तान की भाई फ्रेंडशिप का उन्होंने एक, एक नया रूप दिया और कि भाई क्यों हम आपस में क्या है, हम एक ही तरह के लोग हैं, ठीक है मुसलमान हैं हिंदू हैं, तो क्या हुआ, सदियों से रहे हैं इकट्ठे। तो ये
लेकिन, लेकिन उनकी पार्टी और आरएसएस ने आपको तो एंटी हिंदू और एंटी India माना।
हाँ वो, वो देखिए वो इसलिए कि अब एंटी हिंदू तो कहने से इतना हुआ नहीं, लेकिन अगर एंटी पाकिस्तान कहो तो मतलब प्रो पाकिस्तान कहो तो बात बनती थी, क्योंकि ये तो कोई नहीं कह सकता कि हिंदू नहीं, चाहे हिंदू चाहे माने ना माने, हिंदू तो बाई बर्थ ही हो जाता है ना।
जी हाँ, नहीं जी।
उसके बाद तो unless you renounce Hinduism you are Hindu, चाहे खुदा को मानो ना मानो, प्रश्न किस तरह की प्रेयर करो, तो हिंदू तो रहता ही है। तो वो फिर उसके बाद उन्होंने ये टैग शुरू कर दिया कि ये पाकिस्तानी है, तभी मतलब सब हाँ बहुत बहुत खानी है पड़ी, बहुत हाँ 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 बहुत तो आई है।
वो मैंने काफ़ी गालियाँ आपको खानी पड़ी, मतलब जो Emergency से ज़्यादा गालियाँ मेरा ख्याल है कि आपको इस जो फोर्सेस से मिली।
और अभी तक भी मैं जो लिखता हूँ उसमें ये है, बहुत से कहते हैं ये प्रो पाकिस्तान है वगैरह। अब ये है कि भाई मैं पाकिस्तान में जाता हूँ, पाकिस्तान वाले ये तो मैं कहूँगा क्योंकि मैं वहीं पढ़ा लिखा सब कुछ है तो तो है वो होते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि जी आप खुल के कोई उनकी जैसे मोदी जी की आपने कभी क्रिटिसिज्म खुल के नहीं की वगैरह, इस तरह की बात कहते रहते हैं। लेकिन मैं अभी भी जो लिखता हूँ पाकिस्तान में छपता है, पाकिस्तान में भी छपता है और बांग्लादेश में भी छपता है। तो एक ऐसा सा स्टैंड है जो शायद सबको पसंद है, क्योंकि मैं कोशिश यही रहता हूँ कि ये जो है एक सब कॉन्टिनेंट जो है, अब टुकड़े हो गए ठीक है, लेकिन वैसे ये एक ही किस्म के लोग हैं, इनको साथ मिलके चलना चाहिए। ये
एक जो क्वालिटी आपकी साथ में डिप्लोमेटिक असाइनमेंट आपको मिला, हाई कमिश्नर आप ब्रिटेन में बने, तो पत्र जन मैंने संपादक जर्नलिस्ट रहने का उसमें लाभ मिला या डिप्लोमेट होने का लाभ journalism में मिला?
हाँ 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 हाँ। नहीं, मैं कहूँगा कि भाई journalism तो खैर बाद में बहुत कम की ना, तो ज़्यादा तो कर चुका था, लेकिन journalism के journalism की वजह से वो जो डिप्लोमेटिक असाइनमेंट थी उस पर असर ये पड़ा।
जर्नलिस्ट होने का फ़ायदा मिला होगा डिप्लोमेट होने में।
जैसे कि मैं अब हाई कमिश्नर होकर पहले दिन गया हाई कमीशन में, तो दरवाज़ा जो है मेन दरवाज़ा बंद है, वो अपर्चर देख के तो खोल दिया उसने। मैंने कहा ये दरवाज़ा क्यों बंद रहता है, ये तो दरवाज़ा खुला रहे, ये यहाँ पे है हमारे आदमी जो सिक्योरिटी के हैं, दरवाज़ा। वो कहने लगा जी देखिए कि एक आदमी जो जान, वो कहने लगा जी ये इसलिए बंद किया है कि ये सिख आते हैं इधर से। तो मैंने कहा क्या हुआ, सिख हैं? कहते जी टेररिस्ट है ना। तो मैंने कहा अब हर कोई सिख टेररिस्ट हो गया ना। तो मैंने सलमान हैदर उस वक्त थे मेरे डिप्टी, तो मैंने इनसे पूछा, वो कहने लगे कि जी हाँ ये सिखों ने बहुत तंग किया हुआ है, हमने तो सब बंद कर दिया। मैंने कहा भी देखो अगर तुमने अभी से सिखों को टेररिस्ट कर दिया तो फिर तो वो जो हैं नहीं हैं वो भी टेररिस्ट बन जाएंगे, तो क्या। मैंने कहा ये तो सब हिंदुस्तानी जितने भी हैं उनका है ये, तो ये वो क्या कितनी यहाँ मुसीबत हुई, वो यहाँ से तारें गई कोई ब्यूरोक्रेट्स की कि ये गलत कर रहे हो, ये सही, ये ख़तरा हो जाएगा, वो ख़तरा हो जाएगा। अब गुजरात मेरे दोस्त थे वहाँ, तो उसकी भी फ़ोन गई, कहने लगा ये पार्लियामेंट में बहुत है कि भाई ये तो तुम खालिस्तान बना रहे हो वगैरह। मैंने कहा जो मर्ज़ी कहने दो, अब जो मैं कर सकता हूँ मैं कर, मैं तो सिखों और उनको नज़दीक ला रहा हूँ वगैरह। खैर मस्ट बी सेट के गुजराल ने कहा कोई जो तुम कहो, क्योंकि मेरा भी कैबिनेट स्टेटस था जब मैं गया था तो कैबिनेट स्टेटस लेके गया तो खैर। लेकिन ये कि भाई मैंने ये ज़रूर कोशिश की कि सिखों को और हिंदुओं को जो फासला हो रहा था और सिखों का हिंदुस्तान से जो फासला हो रहा था उसका मैंने ज़रूर कोशिश की। जैसे एक ये जनरल अरोड़ा होते थे तो ये वहाँ पे गए तो ये ज़रा थोड़ा सा उन लोगों के साथ बात करते थे, कहते सिखों के साथ क्या हो रहा है वगैरह।
जी।
तो मैंने कहा देखिए कल या परसों इनको कहिए कि को, कोई बड़ी पार्टी करें, मैंने उस पर बोलूँगा। तो खैर एक पार्टी हुई, तो मैंने उनसे कहा कि भाई देखो तुम्हें 1984 का बहुत है, मुझे भी बहुत है। मैं समझता हूँ कि हिंदुओं ने इतना जुल्म किया सिखों पे और उनको जो है उनको ट्राई करना चाहिए, ये ठीक है। लेकिन ये बात तो याद रख लो कि ये जो हरकतें होती हैं भाई ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, ये सब, ये गवर्नमेंटें करती हैं। अब गवर्नमेंट एक किस्म की आ जाती है इलेक्ट होके, दूसरी कुछ और कर देती है। लेकिन हमें देश और गवर्नमेंट में तो फ़र्क करना चाहिए। अब तुमने इतनी कुर्बानियाँ की हुई हैं देश के लिए, अगर तुम देश को हानि करोगे तो फिर अपनी कुर्बानियों का ये तो।
तो देश को और गवर्नमेंट से अलग करो। तो ये एक मैंने जो कंट्रीब्यूशन किया, ये उनके दिमाग में अच्छा लगा और फिर ये उससे कुछ फ़र्क पड़ा।
तो ये जो आपने बात कही है, थोड़ा सा यदि हम उस पीछे भी जाएँ तो ये जो कम्युनलिज्म जिसको कहना चाहिए, तो खालिस्तान तो बाद में वाली जो ज़्यादा हुआ दबा, लेकिन इसके पहले भी मुस्लिम्स को लेकर के, चाहे वो बाबरी मस्जिद वाली घटना के समय कहें या 65 71 वार के दौर को भी यदि कहें, और चूँकि आपने पार्टीशन भी देखा, तो ये हिंदू मुस्लिम के बीच में जो तनाव बढ़ाने वाले जो माहौल थे उस पर लिखना और या उसको देखना, उस बारे में आपका क्या अनुभव रहा?
देखो ये कि भाई उसमें मैं कहूँगा कि जनरली लोग मेरी बात मानते थे, लेकिन जो ज़रा फनेटिक किस्म के थे एक्सट्रीमिस्ट, वो मेरी मानते हैं और वो बहुत गालियाँ भी निकालते वगैरह थे। लेकिन आ, कभी मुझे कोई आरएसएस उनका माना जाता है, कभी आरएसएस का मुझे प्रेशर नहीं आया, मैं कहूँगा। उन्होंने इसलिए शायद छोड़ दिया हो कभी इसे कहने की बात है या जो भी है, लेकिन उनका कभी प्रेशर नहीं आया। लेकिन और जो दोस्त थे वो कहते थे कि भाई तुमको, मैंने कहा देखो कि अब मैं तकसीम के बहुत ख़िलाफ़ था, तकसीम हुई, मैं नहीं चाहता था कि ये जो लकीर है ये कोई मज़हब के नाम पे बने।
अच्छा, आप पार्टीशन के खिलाफ थे। हाँ हाँ।
हाँ, बहुत ख़िलाफ़ था। और ये जो लकीर है ये मज़हब के नाम पे न बने, धर्म के नाम पे, क्योंकि मैंने कहा कि ये जो धर्म के नाम पे आप कर रहे हैं, इससे इतना एक हिंदू और मुसलमान में एक ऐसी लकीर बन जाएगी जो मिटानी बहुत मुश्किल होगी। और अब देखिए कि वो ही हुआ, ना सिर्फ ये, मैं तो आपको बताऊं कि कायदे आज़म जिन्ना से भी मैंने बात की। उस वक्त मैं लॉ कॉलेज में पढ़ता था, उस लास्ट ईयर था, तो वो आए, तो मैंने कहा कि देखिए कि ये आप दो सवाल मैंने किए थे, एक तो मैंने किया, दूसरा फिर बताऊंगा। तो मैंने कहा कि देखो ये जो आप कायदे आज़म टू नेशन थियरी की है, ठीक है पाकिस्तान बन जाएगा, लेकिन ये जो दिलों में जहर फैल जाएगा ना, ये निकालना बहुत मुश्किल होगा। नहीं नहीं नहीं, we will be the best of friend, you will see this is temporary. मैंने कहा जी वंस द ब्रिटिश लीव, हम तो एक दूसरे का गला पकड़ लेंगे। नहीं नहीं ये बिल्कुल गलत है, हम अच्छे तरह रहेंगे वगैरह। वो बात मेरी साबित हुई कि भाई एक दूसरे को, और दस लाख आदमी मार दिए दोनों तरफ। दूसरी बात जो मैंने उनको कही, मैंने कहा देखिए कि अगर थर्ड कंट्री हिंदुस्तान पे अटैक करेगा तो पाकिस्तान का क्या एटीट्यूड होगा? कहते हैं वो हम हमारे सोल्जर जो हैं तुम्हारे साथ रहेंगे, खड़े होके और खून बहेगा वगैरह। लेकिन तो ये मैंने शास्त्री जी के साथ काम करता था, मैंने शास्त्री जी को बताया। शास्त्री जी कहने लगे कि अगर 62 वॉर में नैयर साहब वो आते हैं, उनके सोल्जर यहाँ हमारे साथ मुकाबला करते, खून बहता उनका भी हमारा, बाद में अगर पाकिस्तान कश्मीर मांगता तो ना करनी मुश्किल होती।
ठीक बात।
तो ये मैं कह रहा, इसलिए मैं बताया।
और ये सिक्सटी फाइव सेवेंटी वार भी तो उसी तरह की, उसी का नतीजा था।
ओ हाँ ओ, हाँ था हाँ। हालांकि बहुत शास्त्री जी इस हक में थे कि भाई किसी तरह अब जो लड़ाई हो कभी आपस में कोई हथियार वथियार ना हो। तो मैं ताशकंद में था तो शास्त्री जी और ये जनरल अयूब के साथ बात करते थे। तो आखिरी दिन जब मुसवदा एक दस्तखत होने थे तो अब शास्त्री जी चाहते थे कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में लड़ाई ना हो, बातचीत हो, जो भी करें, एंग्री एक दूसरे गुस्सा निकालें, लेकिन हथियार ना इस्तेमाल हो।
हम्म, ताशकंद।
तो वो ताशकंद का मादा तो वो ले आया, उसमें लिखा हुआ यूएन चार्टर वगैरह वगैरह। शास्त्री जी ने कहा नहीं भाई, मैं चाहता हूँ कि हथियार नहीं हो। तो उन्होंने अयूब को हाथ से लिखवाया विदाउट रिजॉर्टिंग टू आर्म्स। वो उसका हाथ लिखा हुआ हमारी एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री आर्काइव में ज़रूर होगा। ये तो तो शास्त्री जी का ये था कि भाई आप आपस में दोस्ती। तभी जब शास्त्री जी आप ताशकंद का हो गया, रात को इनको दौरा पे पड़ा और वो अयूब मुझे याद है सुबह कोई एक दो बजे के करीब आए, तो मैं वहीं मौजूद था। तो कहने लगे here lies the man जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान को करीब ला सकता था।
ठीक बात।
और तभी वो दूसरे दिन जब वो पाल बेयरर उसने भी अर्थी पर दिया था।
उठाया। और सेवेंटी वन वार के समय में भी आपने रिपोर्टिंग की या उस समय आपने इस पर बावजूद
हाँ नहीं, रिपोर्टिंग भी की, वैसे भी मतलब जर्नलिस्ट था। सेवेंटी वन बार में मैं इनको बहुत अच्छी तरह जानता था, आ, शेख मुजीबुर रहमान को। शेख मुजीबुर रहमान और जो उनकी लड़की हसीना थी वो तो दिल्ली में बहुत देर रही, तो उनको होगा।
पढ़ी है?
तो मैं गया, जब अब ढाका आज़ाद हुआ तो दूसरे तीसरे दिन में हम पहुंच गया। तो इतना anti Pakistan Indian India feeling था वगैरह, पाकिस्तानियों वालों ने शुरू किया हुआ था, उसी तरह चल रहा था।
तो मैं शेख साहब से मिला जब, तो मैंने कहा जी मैं तो प्रेस क्लब में गया हूँ, जहाँ भी गया हूँ, वो तो इतना हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ है। तो तो कहने लगे देखो ये सारा पाकिस्तान की शरारत है, वो करते रहते हैं, लेकिन मैं तुम्हें कह सकता हूँ कि बंगाली अगर किसी ने उसे पानी गिलास का भी दिया ना तो वो भी उसका ख्याल रखता है। आपके तो सोल्जर छः हज़ार के करीब मर गए हमारे साथ। तो ये कभी सोचना मत, ये बंगाली जो आपने एहसान किया हम पे वो कभी हम चुका नहीं सकते, जो लिबरेशन उसको। तो
नायर साहब, मेरा मतलब कंक्लूजन में यदि हम ये कहें कि जो journalism है, जो आपकी journalism रहा, जो पूरी ट्रेडिशन रही, वो एक कोड ऑफ एथिक्स की बात पहले लोग अपने आप करते थे। आज के संदर्भ में आप क्या कहेंगे, क्या कोड ऑफ एथिक्स होना चाहिए जिससे कि कलम जिसको कहते हैं सही बात भी कह सके, गवाह बनी रहे और जिंदा रहे?
देखिए, जब तक हम बेसिक प्रिंसिपल पे नहीं मानते, मेरे दिमाग में है आइडिया ऑफ India. जब हमने आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी, Gandhi जी, Nehru, मौलाना आज़ाद, तो उन्होंने यही कहा था पाकिस्तान बन रहा है, एक इस्लामिक स्टेट बन जाएगी, लेकिन हम जो देश यहाँ पे बनाएंगे वो एक ऐसा होगा जो डेमोक्रेटिक होगा और सेकुलर होगा। तो वो वो एक आइडिया ऑफ India था। वही आइडिया ऑफ India जो मेरे दिमाग में रहता है, जो मैं लिखता हूँ वही आइडिया ऑफ India मेरे दिमाग में रहता है। मेरे लिए जो पाकिस्तानी है कोई दुश्मन नहीं मैं समझता। मैं समझता हूँ कि ये एक, ये लोग चलिए वैसे हैं, लेकिन हमारी तरह के लोग हैं। तो मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि अब दो मुल्क तो हो गए, लेकिन कम से कम आपस में मिले जुले। मैं तभी चाहता हूँ कि ये जो बॉर्डर हैं साफ रहें ताकि आना जाना चलता रहे वगैरह, लेकिन नहीं हुआ। अब बॉर्डर तो अब बहुत बड़ी दीवारें बन गई।
नहीं, मैंने खाली ये तो India पाकिस्तानी नहीं, journalism की दृष्टि से भी टोटल जो कोड ऑफ एथिक्स, चूँकि हम बार बार उसकी बात करते हैं कि आज भी ज़रूरी है और टेलीविज़न आने के बाद भी।
हाँ। हाँ। हाँ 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 हाँ। नहीं, वो तो तभी मैंने कहा उसकी वजह से मैं जो भी लिखता हूँ मेरे दिमाग में ये रहता है कि हिंदुस्तान में 18-20 करोड़ मुसलमान भी हैं, दूसरे भी हैं, तो कोई ऐसी चीज़ नहीं लिखी जाए या कही जाए जिससे कि इस देश को तकसीम किया जाए, जैसे जातों में बांटा जाए या धर्मों में बांटा जाए। मैं इसके बहुत ख़िलाफ़ हूँ, इसके लिखता रहता हूँ। मेरे जो दिमाग में यही एक चीज़ है कि ये जो आइडिया ऑफ India या यूनिटी है ये बरकरार रहनी चाहिए। अब हिंदू मुसलमान तो एक बर्थ का एक्सीडेंट है, वो हो गया।
नायर साहब, उम्मीद करना चाहिए कि जो आपने बातें सोची, कही, लिखी, वो कलम हमेशा दूसरे लोगों को भी इंस्पायर करती रहे, प्रेरणा देती रहे। आपने बातचीत की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। ये Kuldip Nayar साहब से हम बात कर रहे थे और इसके साथ ही कार्यक्रम समाप्त होता है। अगली बार फिर एक नए संपादक के साथ मुलाकात होगी। नमस्कार, धन्यवाद।